VK mishra present हमारे चैनल पर बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं।
जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। यूं ही ज्ञानवर्धक जानकारियां प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। आइए जानते हैं कि कैसे आमदनी बढ़ाई जाए। हर कोई चाहता है कि हमारा आमदनी दुगुना, दस गुना और कई गुना बढ़ जाए। हर कोई चाहता है कि हमें लक्ष्मी की प्राप्ति हो। तो आइए जानते हैं इन छोटे मोटे उपाय को करके इससे लाभ की प्राप्ति कर सके। कई बार ऐसा होता है कि भरपूर मेहनत करने के बाद भी पर्याप्त आमदनी नहीं हो पाती या फिर आय का कोई निश्चित व नियमित स्रोत नहीं हो पाता। ज्योतिषी शास्त्र में कई ऐसे साधारण उपाय बताए गए हैं जिन्हें यदि विधि और विधान के साथ किया जाए तो इनकम का स्रोत अस्थायी हो जाता है, साथ ही उसमें बढ़ोतरी भी होने लगती है। तो आइए जानते हैं इन उपायों के बारे में। जब भी आप अपने बैंक में पैसा जमा कराने या निकालने जाएं तो मन में माँ लक्ष्मी के मंत्र का जप करते रहें। यदि लक्ष्मी मंत्र याद न हो तो विष्णु मंत्र का जप भी किया जा सकता है। ऐसा करने से लेन देन में आपको लाभ होगा, साथ ही बैंक में जमा राशि में भी बरकत होने लगेगी। तो आइए जानते हैं किस मंत्र का जप करें। मंत्र महालक्ष्मी का इस प्रकार जप करें, ओम महालक्ष्मी नमः, पहला मंत्र। दूसरा ओम ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमः। उसके बाद भगवान विष्णु का मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, इस मंत्र का जप करें। दूसरा मंत्र ओम विष्णवे नमः और तीसरा ओम नमो नारायणाय नमः, इस मंत्र का जप करें तो इससे लाभ की प्राप्ति होगी। शुक्ल पक्ष के शुक्रवार को यथाशक्ति जितना भी बन सके चावल भगवान शिव के मंदिर ले जाए। अब अपने दोनों हाथों में जितने चावल आ जाए उतने भगवान भोलेनाथ को अर्पण कर दे और भगवान भोलेनाथ से धन प्राप्ति के लिए प्रार्थना करे। जितने चावल के दाने भगवान भोलेनाथ को अर्पण किए जाते हैं उसका उतने ही हजार गुना फल की प्राप्ति होती है। अब बचा हुआ चावल गरीबों में बांट दे, यह इनकम बढ़ाने के बहुत ही अच्छे उपाय हैं, इससे लाभ की प्राप्ति होगी।
हर शुक्रवार को तुलसी के पौधे के सामने गाय के घी का दीपक जलाए वह इस मंत्र का जप करते रहें। इस उपाय से आपके बैंक अकाउंट में धन सदैव आपका लगेगा जो उसमें बढ़ोतरी हो रहा है। यदि आप किसी ऑफिस में काम कर रहे हो या आपकी कोई दुकान है तो आप अपने वर्क टेबल पर मोती शंख भी रख सकते हैं। यह उपाय करने से निश्चित ही आपका बैलेंस लगेगा जो हमारा बढ़ रहा है। अगर खर्चा भी होगा तो फिर उससे ज़्यादा इनकम होने लगेगा। मंत्र ओम श्रीम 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 महालक्ष्मी नमः, इस मंत्र का जप करें तो लाभकारी होगा। किसी भी महीने के कृष्ण पक्ष में यदि भरणी नक्षत्र आए तो उस दिन पानी से भरे हुए चार कलश लेकर किसी सुनसान जगह पे जाए और जहां उन कलशों को रखकर चुपचाप वहां से चले आए। फिर दूसरे दिन जाकर जो कलश खाली मिले उसे घर ले आए, शेष को वहीं छोड़ दे। खाली कलश को घर के एकांत कोने में रखकर रोज उसकी पूजा करे तो उस व्यक्ति पर लक्ष्मी माता प्रसन्न होकर उसी के घर में निवास करती हैं और धन आगमन के उपाय को बढ़ाती है। धन प्राप्ति के उपायों में कई वस्तुओं का उपयोग भी किया जाता है जो कि माता लक्ष्मी को प्रिय है। ऐसे ही एक वस्तु है जो कि समुद्र से निकलने वाली कौड़ियां। दिखने में यह बहुत ही साधारण और छोटी होती है, लेकिन इसका प्रभाव बहुत ही अधिक होता है। इसके उपायों से इनकम बढ़ने लगती है। चांदी के सिक्कों के साथ यदि कौड़ियां धन स्थान पर रखी जाए तो निश्चित ही धन लाभ होता है। कौड़ियां को केसर या हल्दी से रंगकर पीले कपड़े में बांधकर तिजोरी में रखने से लाभ की प्राप्ति होती है। गले में, तिजोरी में या अलमारी में जहां भी आप पैसा रखते हैं वहां इस कौड़िया को रखें तो इससे बहुत ही लाभ की प्राप्ति होगी। गुरुवार को एक पीले रंग का रुमाल या कपड़ा लेकर किसी ऐसे मंदिर में जाएं जहां तुलसी का पौधा लगा हो। अब उस तुलसी के पौधे के आसपास जो घास उग रही हो उसे तोड़कर पीले कपड़े या रुमाल में रखकर वापस घर ले आए। इसको व्यापार स्थल तथा घर में रखते कुछ ही दिनों में व्यापार में वृद्धि तथा धन की बरकत होने लगेगी। तो आशा करता हूं कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो। ऐसे ही ज्ञानवर्धक जानकारियां प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। वीडियो को लाइक और अपने मित्रों के साथ शेयर करें। सुखी रहें और स्वस्थ रहें। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।